नमस्कार, आप देख रहे हैं U news UP और मैं हूं राहुल सिंह। यूपी गुनाह के में एक बार फिर से गुनाह की एक सनसनीखेज खबर लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूं। आपने सीरियल किलर की कई फिल्में देखी होंगी जिसमें कभी सीरियल कवर किलर जो होता है वो बहुत स्मार्ट दिखाते हैं, कभी काफी हुनरमंद दिखाते हैं। आपको लग सीरियल किलर की जितनी भी फिल्में देखेंगे देख के लगता है कि यार भला कोई कैसे सीरियल किलर बन सकता है। तो ऐसे ही एक सीरियल किलर पकड़ा गया है यूपी के बरेली जिले में। अब इस सीरियल किलर को आप देखेंगे तो आपको लगेगा अरे ये कैसे दस महिलाओं की हत्या कर सकता है, ये तो पागल सा लग रहा है, मंदबुद्धि सा लग रहा है, कैसे ये दस महिलाओं की हत्या कर सकता है। लेकिन आपको भले ये लगे, लेकिन वीडियो में दिख रहा है शख्स ने अब तक छह हत्याएं तो कबूली हैं, लेकिन पुलिस का जैसा है कि करीब करीब दस महिलाओं की इसने हत्या की है। अब जब पुलिस जांच कर रही है तो पुलिस के पास पुलिस ने बताया कि देखने में ये मंदबुद्धि वाला लगता है, लेकिन इसके अंदर एक तरीके से कहें दो व्यक्तित्व हैं। एक जो काफी महिलाओं को देख, जो पैंतालीस साल के ऊपर की महिला है, उनको देखकर ये हिंसक हो जाता है और उनको मारने की फिराक में रहता है, उनको लेकर इसके दिल में एक नफरत है। और जब नॉर्मल रहता है तो ये मंदबुद्धि सा प्रतीत होता है। इसको लगता तुम आप देखोगे तो लगेगा कैसे ये तो सोच भी नहीं सकता, ये समझ नहीं सकता। लेकिन इसके अंदर के दो व्यक्तित्व की पूरी कहानी हम आपको आज बताएंगे, कैसे आखिर ये मंदबुद्धि सा दिखने वाला शख्स सीरियल किलर बनता है, किन वजहों से ये पैंतालीस साल की ऊपर की महिलाओं को अपना निशाना बनाता है, किस तरह से इसने दस महिलाओं की हत्या की वारदात को अंजाम दिया। सब कुछ सिलसिलेवार तरीके से हम आपको बताएंगे ताकि आप भी अपने आसपास रहे रहे लोगों को देखकर सतर्क रहें। कोई मंदबुद्धि दिख रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि मंदबुद्धि है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो सिलसिलेवार तरीके से हम आपको यूपी के सीरियल किलर की कहानी बताते हैं। पहले आपको बताते हैं ये कहां पे वारदातों को अंजाम देता था। बरेली के शाही और शीशगढ़ थाना क्षेत्र में एक साल में पिछले ग्यारह महीने में चौदह महीने में करीब करीब ग्यारह महिलाओं की हत्या हुई। महिला की हत्या जब पुलिस पुलिस ने जांच शुरू की तो हर महिला की हत्या का तरीका बिल्कुल एक जैसा। महिलाओं की हत्या गला दबाकर यानी गला घोट कर की गई थी। हर महिला की हत्या में उसके जब हत्या की गई है तो जिस भी साड़ी या दुपट्टे से हत्या की गई तो उसके दुपट्टे या साड़ी को गले पर कसकर गांठ बांध दी गई थी।
महिलाओं को लगभग एक ही तरीके से सबको मारा गया था। बाद में जब सब केस एक जैसे पुलिस को लगे तो पुलिस को लगा ये कोई ना कोई ऐसा शख्स है जो इन सभी हत्याओं के पीछे एक ही शख्स है। लिहाजा पुलिस ने ऑपरेशन तलाश चलाया। इसके लिए पुलिस ने इस शाही और शीशगढ़ थाने के करीब पच्चीस किलोमीटर के दायरे में पंद्रह सौ सी सी टी वी कैमरे लगाए, चार सिपाहियों और कई टीमें, करीब पांच से छह टीमें बनाई। इसके अलावा मुखबिर के अपने जो मुखबिर वाला तंत्र है उसको पूरा स्ट्रांग किया और इस हत्यारे को पकड़ने के लिए सब लग गए। कुलदीप को, इसका नाम जो है, इसका नाम है कुलदीप। कुलदीप कुलदीप को बृहस्पतिवार को शाही इलाके से गिरफ्तार किया गया। कुलदीप के शाही इलाके में बताते हैं दो बहनें और एक रिश्तेदार रहते हैं। अक्सर ये उनके घर आकर रुकता था और वहां से कब ये चलता था, कब आता था, कब बैठता था, किसी को नहीं पता, क्योंकि आप देखोगे ना मंद बुद्धि जैसा लगता है। तो ये अपने आप टहलते घूमते आ जाता था, खाना वाना खाया और कब निकल गया और वापस लौट के आएगा कि नहीं आएगा, घर वालों को इसकी कोई चिंता नहीं होती थी, ना ही फिक्र होती थी। उन्हें लगता था ये मन मौजी टाइप का टहल रहा है तो टहलने दो, जैसे पागलों के साथ अक्सर होता है, वो टहलते घूमते रहते हैं। उसी तरह ये कभी अपनी इस बहन के घर जाता और उस बहन के घर से खाना खा के निकलता तो दूसरी बहन के घर पहुंच जाता, बता के नहीं जाता कि मैं आऊंगा या नहीं आऊंगा। कुलदीप जो है बरेली के नवाबगंज थाने इलाके के बकरगंज गांव का रहने वाला था। आपको यह बता दूं कि ऐसा आपको लगे कि अरे कोई पागल वागल सा है, क्या होगा, घर घर परिवार गरीब लोग होंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। कुलदीप एक संपन्न परिवार से था। इसके पिता के पास मतलब खुद का घर और करीब करीब बताते हैं कि चालीस बीघा जमीन है। चालीस बीघा जमीन कम नहीं होती है, बहुत होती है। इसकी दो बहनें हैं और इसकी माँ की मौत हो चुकी थी बताते हैं, जिसके बाद पिता जो बाबू राम थे उन्होंने माँ के जीवित रहते ही दूसरी शादी कर ली थी। एक तरह की यानी माँ थी, माँ की मौत भी हो चुकी थी, लेकिन इसके पिता ने पहले ही दो शादी दो शादियां की थी, तो एक सौतेली माँ थी। अब आपके आपको वो समय है जब ये पता चलता है कि कुलदीप के दिल में महिलाओं के लिए नफरत कहाँ से आती है, तो इसकी वजह थी कुलदीप की सौतेली माँ। पहले से ही मानसिक रूप से कमजोर कुलदीप के लिए सौतेली माँ किसी शैतान से कम नहीं थी। सौतेली माँ के कहने पर उसका पिता अक्सर कुलदीप की पिटाई करते थे। सौतेली माँ को कुलदीप शैतान मानने लगा और वो उनसे बेइंतहा नफरत करता था। लेकिन कुलदीप के दिल में अपनी सौतेली माँ के लिए इतना डर था कि कभी वो उसके ऊपर हमला करने की नहीं सोच पाया। मतलब नफरत बहुत थी, उसी की वजह से उसे उस उम्र की, यानी कुलदीप की जो सौतेली माँ थी उसकी उम्र करीब पचास साल थी, उस उम्र की महिलाओं से नफरत हुआ। लेकिन इसके दिल में अपनी सौतेली माँ से जो इतनी डर डर भी था, जिसकी वजह से वो उस पर हमला नहीं करता था, लेकिन उस उम्र की अलग महिलाओं को ये निशाना बनाता था।
कुलदीप की शादी साल दो हज़ार चौदह में भानपुर गांव के रहने वाले दिव्यांग, चूंकि ये खुद मानसिक रूप से कमजोर था तो इसकी शादी भी एक दिव्यांग से की गई जो लौंगशी नाम था उसका। और पुलिस को जब पुलिस ने पत्नी से बातचीत की तो पुलिस पत्नी ने बताया कि साल दो हज़ार अठारह में मैं उसे छोड़ चुकी हूँ, क्योंकि दो हज़ार चौदह में शादी हुई, चार साल तक हम उसके साथ रहे। इस दौरान उसका व्यवहार बड़ा ही अटपटा था, कभी वो खुश तो कभी बड़ा हिंसक हो जाता था। अगर कोई काम करने को कहा था, अगर वो नहीं होता तो वो मेरे साथ बुरी तरह से मारता पीटता था, जिसकी वजह से उसकी हरकतें मैं चार साल तो कैसे झेल गई, लेकिन उसके बाद मैं झेल नहीं पाई और मैंने उसे छोड़ दिया। पुलिस की पूछताछ में ये सामने आया कि सौतेली मां का सितम, पत्नी का पत्नी ने जब उसे छोड़ा तो दूसरे व्यक्ति से शादी कर ली। पत्नी के दूसरे व्यक्ति से शादी करने के बाद कुलदीप महिलाओं से नफरत करने लगा था। वहीं यह भी बताते हैं कि जो कुलदीप था पिछले डेढ़ साल से अपने घर नवाबगंज से दूर था और लगभग घर छोड़ चुका था, घर जाता नहीं था। वो अपनी बहन, जो दोनों बहनें थी शाही इलाके में रहती थी, वहीं एक रिश्तेदार जो था शीशगढ़ी में रहता था, तो उन्हीं के आसपास घूमता रहता था। वो अधिकतर समय इन्हीं अपनी बहनों के यहाँ रहता था या किसी रिश्तेदार के रहता था। और इन्हीं सब की वजह से, चूंकि उसकी सौतेली माँ से नफरत था, बीवी छोड़ चुकी थी और महिलाओं से उसके अंदर, महिलाओं के लिए उसके दिल में नफरत भरती आई, तो वो कई बार क्या नशा पत्ती भी आ, कहते हैं कि भांग, सुल्फा आदि का इस्तेमाल करने लगा था। जब पुलिस ने कुलदीप को गिरफ्तार किया, आप वीडियो देखोगे तो पुलिस ने उससे पूछा तो वो हत्याएं कैसे करते, तो ये आप एक आदमी का पुतला दे रहे हैं, इसी तरह एक कुलदीप को औरत का भी पुतला दिया गया था। तो जब एक पुतले को और महिला के कपड़े पहनाकर उसे दिया गया तो उससे पूछा गया कि आखिर तुम कैसे हत्या करते हो, तो कुलदीप ने पहले पुतले के साथ अश्लील हरकतें की, फिर दुपट्टे से उसका गला कस दिया और फिर हाथ हाथ जब वो हो गया कि हाँ इसकी मौत हो चुकी, तो उसी दुपट्टे की एक गांठ उसके गर्दन पे जोर से कस दी। ये उसका पैटर्न था और यही पैटर्न बाकी सभी लाशों में देखने को मिलता था। इस पुतले के साथ ये सब करके पुलिस ने ये नोटिस किया कि कुलदीप काफी खुश था, जैसे उसने कोई बड़ा काम कर दिया हो। शाही के खेतों में वह आगे चलता रहा और सादे कपड़ों में जो पुलिस वाले उसके साथ मौजूद थे वो उन्हें लेकर ऐसे स्थान पर भी गया जहां पर उसने महिलाओं की हत्या की थी। पुलिस ने इस बीच पुलिस ने एक और प्रयोग किया। पुलिस ने जो शादी वर्दी में महिलाएं थी उनके साथ उसे रखा तो वो देखा कि महिलाओं के बीच जब वो रहा तो ज्यादा खुलकर बात कर रहा था।
हाँ, अब आगे बताते हैं आपको कहानी। पूछताछ में पुलिस ने जब पुलिस ने कुलदीप से पूछताछ की कि आखिर आपको पता चल गया कि वो नफरत क्यों करता था, और पत्नी पहली मजा वजह थी सौतेली माँ, क्योंकि उसके वो उसे अपने बाप से पिटवाती थी और भला बुरा सुनाती थी, जिसकी वजह से उसे चालीस से पैंतालीस साल की उम्र की महिलाओं से नफरत हो गई। दूसरी वजह थी पत्नी, पत्नी छोड़कर चली गई थी और यह भी एक वजह थी जिसकी वजह से वो महिलाओं से नफरत करता था। पुलिस की पूछताछ में कुलदीप ने बताया कि वो अक्सर चालीस साल के ऊपर की महिलाओं को प्रपोज करता था, प्रेम संबंध बनाने के लिए कहता था, और जब कोई महिला उसके प्रपोजल को ठुकरा देती थी तो वो गुस्से में आकर उसकी जान ले लेता था। वो पहले महिला का गला दबाकर डालता दबाता था और तब तक गला दबाता था जब तक उसकी मौत निश्चित नहीं हो जाती थी, और उसके बाद उसके गर्दन पर साड़ी या दुपट्टे को कसकर बांध देता था गांठ लगाकर, ताकि उसके बचने की कोई संभावना ना है। वो इसलिए ये काम जरूर करता था गांठ लगाने वाला काम, क्योंकि उसे ये डर था अगर कोई महिला बच गई तो फिर उसका राज खुल जाएगा। जब कुलदीप के रिश्तेदारों से पूछताछ हुई तो कुलदीप रिश्तेदारों ने बताया कि करीब जब भी वो आता था घर, यानी दोनों बहनें और एक रिश्तेदार घर जाता था अक्सर, तो वो उन्होंने बताया कि अक्सर क्या करता था, सुबह आठ बजे खाना न खा के निकल जाता था खेतों में और पगडंडियों में घूमते हुए निकल जाता था। अच्छा, घर वाले इस चीज़ की चिंता नहीं करते कि मानसिक रूप से था तो उसका वही था, उसको पकड़ के बिठा नहीं सकते थे। खाना ना खाया उसके बाद निकल गया, वो घर वापस लौट कर आएगा या नहीं आएगा इसकी चीज़ की इस बात की चिंता चिंता भी कोई नहीं करता था, क्योंकि जब कोई आदमी होश वाला हो तो उससे बातचीत किया, जब होश वाला नहीं हो तो उससे बातचीत करने का मतलब नहीं था। यहाँ ये भी पुलिस कुलदीप ने पुलिस को बताया कि जब भी वो किसी को मारता था तो उसकी कोई ना कोई पहचान का सामान अपने पास रख लेता है। जैसे जैसे कि महिला के पास कुछ भी मिल गया, उसका आधार कार्ड मिल गया, कुछ भी मिल गया वो रख लेता था, किसी के पास से पैसे मिल गए वो रख लेता था, यहाँ तक कि कुछ नहीं मिला तो किसी का ब्लाउज का कपड़े का टुकड़ा रख लेता था अपने पास। ये उसका मतलब कुछ फितूर होगा, पता नहीं। आरोपी कुलदीप ने पुलिस के सामने कबूला कि उसने छह महिलाओं की हत्या की है। कुलदीप के आसपास के क्षेत्र के सुनसान खेतों के रास्तों और पगडंडियों की पूरी जानकारी, मतलब जो इस रेंज का एरिया था उसे अच्छी खासी जानकारी है। अक्सर बताते हैं कि वो कोई गाड़ी वाड़ी का इस्तेमाल नहीं करता था, वो पैदल घूमता रहता था खेतों में, और खेतों में घूमते हुए अगर उसे कोई महिला अकेली दिख जाती थी, खासकर जब कोई अकेला है, उसे दिखता था कि इसके आसपास कोई बच्चा नहीं है, कोई आदमी नहीं है, तो वो उस महिला के पास पहुंचता था। पागल दिखता था तो महिलाएं भी उतना ज़्यादा ध्यान देती नहीं थी। फिर उनसे ये प्रपोज करता था, महिला अक्सर जाहिर सी बात है भगाने की कोशिश करती थी, जब ये भगाने की कोशिश करते ये मौका पाकर उनकी हत्या कर देता था। वारदात के दौरान ये जरूर जब भी किसी महिला से बात करने जाता था तो ये इस बात के ध्यान जरूर देता था कि इस महिला के आसपास कोई बच्चा या आदमी नहीं हो। अगर कोई आदमी या बच्चा होता था तो वो उस दिन उस वारदात को अंजाम नहीं देता था। आरोपी ने मतलब कुलदीप ने जिन भी महिलाओं की हत्या की, अक्सर उसने उन्हें गन्ने के खेत में ही मारा। जब पुलिस ने इससे पूछा कि आखिर गन्ने के खेत में क्यों मारा, तो उसने कहा कि गन्ने के खेत चूंकि बड़े बड़े होते हैं, आड़ हो जाती है, अगर गन्ने के खेत में हम थोड़ा सा भी अंदर हैं तो दस दस पंद्रह मीटर ही अंदर चले गए तो अगर आसपास से कोई गुजर रहा होता है तब भी वो व्यक्ति हमें देख नहीं सकता। इसलिए एक सेफ साइड होता था गन्ने के खेत में मारना। मतलब दिमाग देखिए लगता पागल सा है, लेकिन दिमाग इस चीज का लगाता था कि गन्ने के खेत चूंकि बड़े बड़े होते हैं, अगर दस पंद्रह मीटर अंदर चले गए तो बगल से गुजर रहे लोग भी ध्यान नहीं दे सकते कि अंदर क्या हो रहा है। पुलिस ने बताया कि आरोपी कुलदीप कुमार कभी भी मोबाइल फोन का इस्तेमाल नहीं करता था और ना ही आने जाने के लिए, यानी बस टेम्पो कभी किसी के सहारे नहीं, वो आता जाता भी पैदल ही था। हत्या के निशाने के तौर पर वो हत्या करने वाली महिला का, मतलब जिसकी हत्या करता था, उसका कोई ना कोई सामान अपने पास रख लेता था ताकि उसे याद रहे। पुलिस ने उसके पास से जब जांच की तो पुलिस को आ, जुलाई में एक महिला की हत्या हुई थी, अनीता देवी, उसका मतदाता पहचान पत्र मिला, एक लाल रंग की लिपस्टिक मिली, लाल बिंदी मिली, फटा हुआ ब्लाउज का टुकड़ा मिला। आनंदपुर में खेत में काम करते हुए कुलदीप के हाथों शिकार हुई प्रेमवती और महमूद की हंसिए से कुछ, मतलब दो और महिला को मारा तो उनके पास से कुछ नहीं मिला, तो वो जिस हंसिए से खेत में काम कर रही थी वो उसने हंसिया भी रख लिया। और एक महिला थी धनवती, उसका आधार कार्ड उसके पास से लिया। तो इस तरह से ये सीरियल किलर महिलाओं को अपना निशाना बताता। हम अक्सर आदमी की सूरत देखकर उसकी सीरत का अंदाजा लगाते हैं, लेकिन आप अब इसको देखिए, आपको देख के लगता है कहीं से ये छह महिलाओं की हत्या कर सकता है। आप कहेंगे अरे यार कैसे कर सकता है, पहली नजर में तो यही होगा, लेकिन जब आप इस अब आप इसने इसकी हकीकत जानी होगी तो आपको लग रहा होगा यार कितना अंदर इसकी राक्षस है। तो तो इसीलिए कहते हैं किसी की सूरत देखकर ये मत सोचिए कि वो बहुत शरीफ है या ये मंदबुद्धि या पागल, उसके दिमाग में क्या चल रहा है ये आप नहीं जान सकते। लिहाजा हमेशा सतर्क रहना बहुत ज़रूरी है। यूपी ये है, यूपी के सीरियल किलर का शुरू से आखिरी तक कहानी।
महिलाओं से नफरत उसकी माँ, सौतेली माँ की वजह से उससे लगी। माँ जिस तरह सौतेली माँ पिता से कहकर उसे बेवजह, चूंकि मंद बुद्धि था, शुरू से ही था, मानसिक तौर पर कमजोर था, माँ उसे मरवाती थी पिता से और ताने मारना सब कुछ होता था। तो इस वजह से उसके दिल में महिलाओं के लिए नफरत पैदा हुई, खासकर उस अपनी माँ के उम्र की महिलाओं के बीच में, पैंतालीस से ऊपर की महिलाओं के लिए उसके दिल में नफरत पैदा हुई। वहीं दूसरी जो और उसके घाव को बढ़ाना या कह दिया या उसके दिल में महिलाओं की नफरत और बढ़ाना काम किया पत्नी से। जब वो पत्नी से, एक तो पत्नी को मारता पीटा था तो पत्नी तो अलग होनी थी, लेकिन जब पत्नी उसे छोड़ के गई और उसने किसी और से शादी कर ली तो उसको ये और चुभा, जिसकी वजह से उसे और नफरत हुई। तो अब उसके दिमाग में ये बैठ गया कि महिलाओं को उसकी दुश्मन है। तो महिलाओं को वो प्रपोज करता था, जो उसकी बात माने वो सही, नहीं मानते था तो वो उसे मार देता था। आप वीडियो में देखें किस तरह से वो खुश होकर बता रहा है, जो वो पुतले के साथ गला दबा रहा है तो कितनी खुशी के साथ वो बता रहा है। उसे बिल्कुल अफसोस नहीं है इस बात का कि उसने इस हत्याकांड को छः मतलब को कबूला है, लेकिन पुलिस का कहना है करीब करीब दस हत्याओं में इसका हाथ है। इसी तरह से गुनाह की तमाम खबरों से हम आपको अवगत कराते रहेंगे। देखते रहिए U news UP. नमस्कार।